एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GT गुरुजी पर, जहां आप सबको पता है G for grammar and T for translation के वीडियोज आप सभी को मिलते हैं। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त प्रभात कुमार सिंह, और आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं Oxford Junior English Grammar के exercise 72 के सॉल्यूशंस को। Friends, आप सबको पता होगा, यदि आप पहली बार चैनल पर आए तो आपको बता दूं, हमारे चैनल पर आपको grammar और translation के डिफरेंट जो पॉपुलर बुक्स हैं, जो विभिन्न लोकप्रिय बुक्स हैं, उनके सॉल्यूशन आपको मिलते हैं। यदि आप grammar एंड translation के वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में प्रेस कर दें बेल आइकन को, जिससे हमारे आने वाले वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके और पहले के वीडियोस आपको ढूंढने में आसानी हो। चलिए, आपका समय लिए बिना चलते हैं और जानते हैं। तो ये 72 exercise जो है वो वॉइस वाले एक्सरसाइजेज हैं, यानी एक्टिव से पैसिव वॉइस। इसके ऑल जो है मैं 1 से लेकर 71 तक एक्सरसाइजेज के सॉल्यूशन के वीडियोज़ डाल चुका हूँ, आप उन्हें देख लें यदि नहीं देखा है। स्टार्टिंग के जो इस exercise 64, 65 और 66 है, उसमें मैंने रूल्स भी बताए हैं कि कैसे हमें करना है। चलिए, तो अब सीधा इसका सॉल्यूशन हम लोग जानते हैं। पहला क्वेश्चन है he was helping me, sorry. तो ये ध्यान रखेंगे वाज वेयर के साथ जो ING लगा रहता है, यानी पूरे exercise में आज यही है, तो ये सब पास्ट कंटिन्यूअस टेंस को शो करते हैं। तो इसमें जो है आपको एक्स्ट्रा हेल्पिंग वर्ब, कोई भी कंटिन्यूअस टेंस हो उसमें बीइंग लगेगा, बस इतना ख्याल रखना है। बाकी आप सबको पता होगा कि ऑब्जेक्ट को पहले सब्जेक्ट बना देते हैं, फिर जो पहले से हेल्पिंग वर्ब होता है जैसे वाज या वर है तो वो एक रहेगा, एक्स्ट्रा हेल्पिंग वर्ब थर्ड काम हम करते हैं, तो इसमें पास्ट कंटिन्यूअस में बीइंग लगाते हैं। फिर आपको चौथा स्टेप है कि ये जो वर्ब होता है प्रिंसिपल वर्ब, इसका V3 लगाते हैं और इसके बाद वाला जो है वो जो भी होगा तो उसमें जो है वो आपको फिर उसका सब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट बना देंगे बाई लगा करके। चलिए तो जानते हैं। ये कहता है he was helping me, I was being helped, I was being helped. हालांकि यहाँ पर एक फिर एक मिस्टेक हो गया, यहाँ पर बाई हिम भी होगा, ये नहीं हटेगा, इसमें हटने का कोई तुक नहीं है, है ना। कुछ चीज़ें हैं जो नहीं लगते हैं बाई के साथ, बट ये ही का हिम लगेगा। आगे है he was helping them, इसका हो जाएगा they were being helped by him. I was writing a letter, a letter was being written by me. She was teaching the student, the student was being taught by her, है ना, शी का हर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, she was teaching the students, तो जब स्टूडेंट्स हो जाएगा तो फिर वो प्लूरल हो जाएगा, the students were being taught by her. आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 6, और इसमें कहता है I was solving the sum, solving the problem, हो जाएगा the problem was being solved by me.
फिर है 7th number, the students were answering the question, इसका हो जाएगा the question was being answered by the students. फिर है my father was teaching my brother and sister, इसका हो जाएगा my brother and sister were, दो हैं इसलिए वाज कवर हो जाएगा, being taught by my father. They were killing the birds for nothing, the birds were being killed for nothing. The doctor was examining the patients, इसका हो जाएगा the patients were being examined, लेकिन बाय डॉक्टर नहीं लगेगा। क्यों नहीं लगेगा? मैं अपने पहले के वीडियोज़ में आप सबको बता चुका हूँ कि तीन चीज़ों का जो है वो नहीं लगता है ना। किन किन चीज़ों का नहीं लगता है बाई प्लस एजेंट, यानी बाई लगा के सब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट नहीं बनाएंगे। एक तो होता है अननोन का, जैसे by someone, by anyone, by no one, ये सब नहीं लगेगा। इसी प्रकार दूसरा होता है आपको गैदरिंग का, जैसे by public, by people, by crowd, by mob नहीं लगेगा। और थर्ड होता है अंडरस्टूड। अंडरस्टूड क्या होता है? जो हम जानते हैं, जिसका जो काम है। जैसे पेशेंट को एग्जामिन करना किसका काम है, तो डॉक्टर का काम है, तो बाय डॉक्टर नहीं लगाएंगे। लुक आफ्टर करना पेशेंट का किसका काम है, तो नर्स का, बाय नर्स नहीं लगाएंगे। इसी प्रकार लेटर डिलीवर करने का काम किसका है, पोस्टमैन का, नहीं लगाएंगे। टीचिंग करना किसका काम है, टीचर का, तो नहीं लगाएंगे। तो जो अंडरस्टूड कैटेगरी में, ये अंडरस्टूड कैटेगरी में था कि पेशेंट को एग्जामिन डॉक्टर कर रहा है। अगला है the girl was drawing the picture, इसका हो जाएगा the picture was being drawn by the girl. 12th question है they were repairing the bridge, the bridge was being repaired by them, मैंने ब्रैकेट में लिखा है। इसके बारे में भी मैं बता चुका हूँ कि वो तीन तो मैंने बताया, अननोन, गैदरिंग और अंडरस्टूड में कैटेगरी में तो हम नहीं लगाते हैं। साथ में वी का बाय अस और दे का बाय देम लगा भी सकते हैं, नहीं भी लगा सकते हैं। जनरली नहीं लगाया जाता है। कन्फ्यूजन हो कि हमारे सब्जेक्ट टीचर क्या मानते हैं इसको, तो ब्रैकेट में रख दीजिए। ब्रैकेट का मतलब हुआ कि हाँ भाई हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। 13 नंबर क्वेश्चन है they were discussing the matter, हो जाएगा the matter was being discussed. फिर वैसा ही है, बाय देम लगाओ या ना लगाओ। They were taking him to hospital, तो हो जाएगा he was being taken to hospital, <clears throat> है ना। और आप चाहें तो इसमें भी बाय देम लगा सकते हैं, नहीं मर्जी हो तो नहीं भी लगा सकते हैं। चलिए आगे है my brother was watching the match, इसका हो जाएगा the match was being watched by my brother. फिर है we were expecting good news, good news was being expected. फिर वैसे ही मैंने कहा बाय अस लगा भी सकते हैं, नहीं भी लगा सकते हैं। दूसरी बात, गुड न्यूज़ जो है, न्यूज़ हमेशा सिंगुलर होता है, इसलिए वॉज लगेगा। They were playing the match, the match was being played. वैसे ही मन हो तो बाय देम लगाइए या नहीं लगाइए, या ब्रैकेट में रख दीजिए। इस प्रकार से इसमें टोटल 17 क्वेश्चंस थे। उम्मीद करता हूँ आपने मिलाए होंगे और आपके सही हुए होंगे। जो कन्फ्यूजन रहा होगा वो आप दूर हो गया होगा। फिर भी कोई कन्फ्यूजन हो तो कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक कर दें, जिससे हम आगे के वीडियोज़ आप सबके लिए बनाते रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day.